असलाम अलेकूम डकन क्राइम नियूज में आप सब का खेर मक्तम है ने वनस्तली पुरम पूलिस टेशन में इस बात की शिकाय दर्च करवाई थी और आज तैकिकात के दोरान जॉइन्ट आपरेशन में सी सी एस एस एल बिनगर एसो टी राच्चा कॉंड़ा और वनस्तली पुरम पूलिस ने मिलकर चार अफराद को इस चोरी के केस में गिरफतार किया और उनके खब्जे से 18 लाग नकट रुपिये एक कार एक टू वीलर और पांच मुबाइल फोन्स को जब्त किया ऐसी यह उतासा खबरों के लिए हमारे चानल को लाइक शेर और सिस्क्राइब करें आए दिखते हैं पूरी तफसिला डखन क्राइम नियूस पे केस हुआ था बार दिन पहले वो केस बहुत सेंसेशनल केस था आप सभी वो पता है इमेडियेटली हमारे DCP साहब, DCP क्राइम, DCP SOT सभी लोग सीम विजट किया था तो उसमें एक मैला वेंक ट्रेटी जिनकी वाइन शॉप है वह वहां से घर जा रहे थे तो पचास लाग रुपिया उससे दो एक्यूस्ट मोट साइक यह स्कूटर पर आके उनको किक करके ब पर किया गया है, उसमें यह मालूप पढ़ा कि जो इसमें से एक में एक्यूस्ट है, नईम उसने किसी से पैसा लिया था वेंक ट्रेटी के रिलिटिव से, बचास लाग रुपिया, वो रियल शेक का काम करता है, उसमें खोड़ा नुक्सान हुआ या कोई रियल सेट का डी पहले एक बार उसको दे देंगे, फिर उसके बाद उससे रोबरी करके ले लेंगे, तो यह प्रॉब्लम खतम देंगे, यह स्कीम बना के उसने एक रहीम गौरी और उमर्ग बिन हमजा को में तरीके से पांटेक्ट किया, और जो उमर्ग बिन हमजा है, वो भी रियल पांटया रहे हैं, ऐसा खेके उसने दुकान पे खोलाया, बेंकट रेटी में, जैसे ही इसने पैसा वापस किया, नई में इमीडियेटली उमर्ग फोन किया, और जैसे यह इवनकट रेडी यह पना तयार उंके खड़े थे, रह हुएं और जैसे यह वेंकट रेटी उन्हा तो पीच में उसको हमला करके उसको लाट से मारा और दोनों बैक चीने की तोश्ची ती उसके रेजिस्टेंस करने पर उसको विरोध करने पर एक वही गिर गिया 25 लाग और एक बैक को लेकिन लोग फरार हो गए फरार होने के बाद जैसे ही हमने चेकिंग अगरा करना किया इमीडियेटली यह जो ती लोग थे इनमें से बॉम्बे चले गए रहीम गवरी पांच लाग रुपया लेके बैंगलोर चला गया इन पर कंटीनियसली हमारी नजर बनी हुई थी एक फहाद ट्रेवल एजेंट है उसको इनोंने कॉंटेक्ट करके पूरी बात बताके क हमारे अगर डॉकुमेंट्स तैयार हो जातों यहां से अने दुबाई फरार हो जाने का प्लान तो उस पर हमने एक काम तो यह किया कि लोग तो यह लोग उसी मर्सीडीज बेंच कार से आज आके उससे मिलके जो है अपने कागजात लेने वाले थे और उसके बात यहां से द देश से फरार होने का प्लान करते उसी प्लान में इंफोर्मेशन आने के बाद हमारे के टीम दी सीप साख की अभवाही में और डी सीप क्राइण और डी सीप एइसोटी इन टीम ने मिलके उनको इंटरसेप्ट किया तीन लोगों को और उनकी जब निशान देही पर जो ट् करने की कोश्चिक जिस दील के तहट इसको पैसा दिया गया और वो डील पूरी ने उपाई तो उसके लोन समझ कि उसको मैं चुका देता हूं फिर जब प्रेशराइज करने पर ये रोपने करने के